द्रस्टी PCS के पीसेस इंशॉर्ट प्रोग्राम में आपका स्वागत है मैं हूँ दिपाली तायडे और आज के एपिसोड में हम बात करेंगे पी एम प्रमान योजना की लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं कि टॉपिक आखिर खबरों में क्यों है रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करने के लिए सरकार पी एम प्रमान योजना शुरू करने की योजना बना रहे है चलिए जानते हैं योजना के बारे में PM प्रमान का पूरा नाम क्रशी प्रवंदन हेतु वेकल्पिक पोशक तत्वों का समवर्धन योजना यानि Promotion of Alternate Nutrients of Agriculture Management योजना है इसका उदेश जैव उर्वरकों और जैविक उर्वरकों के सयोजन के साथ उर्वरकों के संतुलित उप्योग को प्रोट साहित करना है साथ ही रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग को हतोच साहित करना है इसका लक्ष रासायनिक उर्वरकों पर सबसीडी के बोच को कम करना है ये 2022 ते इसके 2.23 लाग करोड रुपे तक पहुँचने का अनुमान है वही 2021 के 1.62 लाग करोड रुपे से 39% अधिक है योजना की विशिष्टाओं की बात करें तो इस योजना का कोई अलग बजट नहीं होगा मौजूदा अरुवरक सबसीडी की बचत के माध्यम से वित्पोशित किया जाएगा सबसीडी बचत का 50% उस राज्य को अनुदान दिया जाएगा जो पैसे की बचत करता है योजना के तहत प्रदान किये अनुदान का 70% गाउ, ब्लॉक और जिलास्तर पर वैकल्पिक उर्वरकों और वैकल्पिक उर्वरक उतपादनिकाईयों के तकनीकी अपनाने से संबंदित परिसंपती सरजन के लिए उपयोग किया जा सकता है शेश 30% अनुदान राशी का उपयोग, किसानों, पंचायतों, किसानुत बादक संगठनों और स्वर्म सहायता समूहों को प्रुस्पत करने तथा प्रुस्पत करने के लिए किया जा सकता है जो उर्वरक उपयोग को कम करने होजागुर्पता पैदा करने में शामिल है एकिकरत उर्वरक प्रबंधन प्रणाली यानि Integrated Fertilizer Management System IFMS पर उपलब डिटा का उपयोग किया जाएगा योजना के आवशक्ता की बात करें तो इसकी आवशक्ता है सरकार पर रासायनिक सबसीडी का अत्यादिक बोच को कम करने के लिए दूसरा गैर योग्या और वरकों का अधिक्तम खुद्रामूली कंप्री द्वारा नियंत्रित याद तै किया जाता है हलांकि हुचित मूली सुनशित करने के लिए केंद्र इन पोशक्तत्मों पर एक समार प्रती टन सबसीडी का भुकतान करता है विभिन प्रकार के उरवरकों के लिए प्रती टन सबसीडी 10,231 से 24,000 रुपए है तीसरा केंद्र सरकार प्रतेक सयंत्र में उत्पादन लागत के आधार पर उरवरक निर्माताओं को यूरिया पर सबसीडी का भुकतान करती है इकाईयों को सरकार द्वारा निर्धारित अधिक्तम खुद्रा मूल पर उरवरक बेशना जरूरी होता है इसलिए इस योजना की शुरुआत की गई है चलिए जानते हैं सरकार की अन्ने पहलों के बारे में 2016 से उरवरकों में प्रतेक्ष लाव अंतरन परणाली की शुरुआत की गई है इसके तहट उरवरक कंपनियों को खुद्रा विक्रितां द्वारा लाभारतियों को की गई वास्तिल विक्री के आधार पर 100% सबसीडी दी जाती है सरकार ने उरवरक में अंतरन आदेश 1985 में नैनो यूरिया और जैव उत्तेजक जैसे नए पोशक्तत्मों को शामिल किया था सभी घरेल उत्पादगों के लिए नीम लेपित यूरिया के रूप में 100% यूरिया का उत्पादन करना अनिवार है वहीं 2015 से नए यूरिया नीती भी लागू की गई है चलिए विस्टॉपी से रेटेड अभ्धास प्रिश्न को देख लेते हैं प्रिश्न है भारत सरकार कृशी में नीम लेपित यूरिया के उप्योग को क्यो बढ़ावा दे रही है आप क्या ओप्शन है आप्शन A मृदा में नीम के तेल के प्रियोग से मृदा के सुख्म जीमों द्वारा नाइट्रूजर स्थरी करण बढ़ जाता है आप्शन B नेम कोटिंग मिट्टी में यूरिया के विगटन की दर को धीमा कर देती है आप्शन C नाइट्रस ऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है पसल के खीतों द्वारा वातवरंड में बिल्कुल भी नहीं छोड़ा जाता है और आप्शन D है ये विशेश पसलों के लिए खरपतवार और उर्वरक का संयोजन है तो विवर्स इस प्रेशन का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूले जल्दी मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए शुक्रिया